देवी शेल पुत्री सुरक्ष पधान करती है और देवी ब्रह्मचारेणी सही रास्ते का मार्ग दिखाती है इनके बाद देवी चंद्र घंता बहार और अंदर दोनों ही दुश्मन और रुकावटों से एना सिखाती है जो कि आज तीसरी रात के अवसर पर नवरातरे के जाता है और उनके मुखट पर चंद्रमाखी आकार रौश्निका एक अलग ही नूर आता है जिसकी वजा से उन्हें चंद्रघंता कहा जाता है ओम देवी चंद्रघंताय नमहा पिंडजा प्रवारूडा चंड़ा को पस्त्र केर्यूता प्रसादम तनुते महियं चंद्रघ चंद्रघंते ती विश्रुता